है गाइज दिस इस मोहित कुमार कर्शियप और आप देख रहे हैं गरुकुलहाव यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए देख रहा हूं टॉप 15 जनल साइंस के कोशन और जनल साइंस पे आज मैं आपसे डिसकस करूँगा बायलोजी के 15 कोशन बह पिछे जाते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपने पास कॉपी पैन रख लें क्योंकि फॉस्ट कोशन है उसका आप लगाते चलें जैसे मैं आंसर बताओ उसको चेक करते चलें कि आपका आंसर सही है या गलत है ठीक है तो डाइलसी सम्बंदित है जिगर ग यही आंसर होगा डाइलसीस का वो होगा गुर्दे यानि की किड्नी और किड्नी की एक खासयत होती है कि जो ब्लड के अंदर और और गैनिक मॉलीक्यूल्स होते हैं और गैनिक उनको रिमूव करने का काम करती है यह किड्नी किलियर गाइस और जो कि दे सर्व दा बॉड़ी और यह पूरी तर से रिस्पॉंसिबल होती है रियाप्सॉर्प्शन और ग्लुकोज और एमिनो एसेड्स तो जितने भी इसके अंदर मॉलीकूल्स होते हैं और गैनिक उनको रिमूव करती है जैसे कि वाटर सॉल्लीबल वेस्ट होती है ठीक है और नेचुरल फिल्टर करत होती है ब्लड को हमारी किटनी और उसको यूरिया और जो अमोनिया होती है उसको अलग-लग डिवाइड कर देती है ठीक है और यह पूरी तर से रिस्पॉंसिबल होती है रियाप्सॉर्प्शन और वाटर ग्लुकोज एन एमिनो एसेड के लिए तो फर्स्ट क्वेश्चन क पर भी देख सकते हैं अनकैडमी पर आप सर्च कर लिजे मोहित कुमार कश्यप ठीक है अनकैडमी लर्नेगा प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिजे जहां पर मैं SSE, Railway, CTAT, UPTAT के एक्जाम के लिए beneficial courses बनाता हूँ तो आप इसे follow कर लिजे मुझे मोहित कुमार कश्यप के न यूरिया रक्त से कहां अलग होता है तो कौन सा पार्ट है जो ये अलग करता है तो वो होता है जैसे कि मैंने भी बताया गुर्दा यानि कि किड्नी ही यूरिया रक्त को अलग करता है तो दोनों को बिलकुल अलग करने का काम करता है ठीक है और जितनी भी हमारे बाडी के अ इंदर टॉक्सिक वेस्ट होती है ठीक है वह भी ब्लड से यह अलग करता है और यूरिया को अलग पार्ट में डिवाइड करता है आगे चलते हैं थर्ड क्रिश्चन है थर्ड है कि प्रती मिनट गुर्दे के माद्यम से औसत रक्त प्रभा कितना है तो यह होता है 1200 cc ठीक है 1200 cc होता है किडिय आर तं मौस्ट इंपोटेंट और गन हमारी बॉडी का सबसे मौस्ट इंपोटेंट ऑर्गन है और यह करीब करीब 5-15-0 ब्लड को प्यूरीफाय करता है और उसको कनवर्ट करता है डीर ली जो डेड़ लेटर होता है, डेड़ लेटर यूरीन पर डे ये अलग करता है, और 1200 ml of blood flows through बहुत दा kidney per minute, पतब 1200 ml जो blood होता है, उसको दोनों ही kidney, दो kidney होती है ना, दोनों ही kidney per minute के एसाब से, उसको उसका flow kidney के अंदर चलता रहता है, ठीक है, आगे चलते हैं, fourth question पर, fourth question है, when kidneys fail to function, there is accumulation of, जब गुर्दे कार रह करने में विफल हो जाते हैं, तो उसमें किसका संचय होता है, ठीक है, जब गुर्दे काम करना बंद करते हैं, तो उसमें किसका संचय होता है, तो उसमें होता है, nitrogenous zest produced in the blood, रख्त मेर nitrogen yukth abscist, abscist, पदार, ठीक है, fourth option हो जाएगा, रख्त में, nitrogen yukth abscist, पदार, clear, तो लगबग एग ही concept है, जो मैंने बताया है, ठीक है, चलिए, आगे चलते हैं, अपने next question पर, fifth question है हमारा, the dializer is used for the work of, dializer का उपयोग के कारे के लिए किया जाता है, किसके कारे के लिए किया जाता है, dializer का उपयोग, तो वो भी होता है, गुर्दे यानि कि kidney के लिए, ठीक है, the treatment option for kidney failure, ठीक है, kidney failure में होता है, peritonial dialysis, जिसको बोले जाता है, PD, ठीक है, PD बोले जाता है, peritonial dialysis, और hemodialysis and kidney transplant, तो इसमें इसका dializer का use किया जाता है, आगे चलते हैं, next question पर, next question है, the cross section of a stream of tree has 50 rings, what is the age of the tree, एक तने के पार अनुभाग में 50 व्रत हैं, तो पेड की उम्र क्या होगी, ठीक है, तो पेड की उम्र होगी, 50 वर्स होगी, क्योंकि उसमें 50 व्रत दिखाए देते हैं, circle दिखाए देते हैं, ठीक है, 50 circle दिखाए देते हैं, तो उसकी उम्र भी 50 ही होगी, next है, the bones are held together by elastic tissues are called, लोजदार उतक द्वारा हड्डियों को एक साथ रखे जाने को हम क्या क्याते हैं, तो options हैं, उसको बोला जाता है, ligaments, fibroids, tissues, fibrin, या फिर muscular tissues, क्या हो सकता answer, तो उसका सही answer होगा, ligaments, सनायो बंदन, जो एक ligament होता है, a ligament is an issue that connects two bones to form a joint, मतब दो bones को दो हट्टियों को जोडने का काम करता है, एक ligament, it is tough and fibrous, which means that when it is form, a ligament can take quite a while to heal and might even require surgery, ठीक है, तो जब भी कभी इसमें किसी भी प्रकार की चूट लगती है, कोई भी नुकसान पोसता है, तो उसको सर्जरी के दौरा ही ठीक किया जा सकता है, ठीक है, तो लोज़दार उतक द्वारा हड्डियों को एक साथ रखे जाने को क्या कहते हैं, इसना यूँ बंधन बोला जाता है, ligaments, नेक्स्ट कुश्चन है कि, प्लेक्यूज फॉर्म अन्टीथ आर मेड़ अप आफ दातों पर निर्मित फ्लैक्स किस से बने होते हैं, तो चार उप्शन है आपर आपको दिये हुए हैं, ठीक है, तो मैं सही आंसर ही बता देता हूं, फूट पार्टिकल्स प्लस सलीवा प्लस माउथ एसिड प्लस बैक्टिरिया, यहनकी खादकर्ण, लार, मूँ एसिड और बैक्टिरिया, ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट कुश्चन है हमारे पास, नाइन्थ कुश्चन, विच आफ द फॉलोविंग आर रिक्वाइड, रिक्वाइड फॉर्ड फॉर्मिशन और बॉन्स एंड टीत, तो हड्डियों और दातों के गठन के लिए, निमनिमकित में से क्या आवश्यक होता है, तो सबसे जरूरी चीज होती है, दोनों के गठन के लिए, ठीक है, हड्डि और दातों के लिए, तो होता है, कैल्सियम और फास्पोरस, कैल्सियम और फास्पोरस, teeth and bones both are hard तो नहीं कठोर होती हैं white होती हैं और heavy होती है teeth are composed of calcium phosphorus and other minerals मतलब इसमें और भी अदि अलग minerals होते हैं जबकि bones contain calcium, phosphorus, sodium and other minerals but mostly consist of the protein collagen तो यहाँ पर अगर option के साब से दिखा जाए तो calcium and phosphorus इसका साइए answer बनता है चलिए 10th question आता है हम और पास in human beings normally in which one of the following parts does the sperm fertilize the ovum? मनुश्य में आम तोर पर निम्लेकित में से कि इस भाग में शुकुराणू अंडाकार को निशीचित करता है तो इसका सही answer होगा fallopian pub fallopian pub सही answer होगा चलते हैं 11th member questions पर 11th number question है हमारा the hormone related to drought tolerance is सही शुनूता की कमी से सम्बंदित hormone है तो वो hormone होता है उसको बूला जाता है obsessic acid यह option होगा obsessic acid ठीक है the hormone obsessic acid was discovered in early 1961 यानि कि 1960 में इस acid को हो जा गया था obsessic acid and plant biologists have known for decades that it play crucial role in keeping plants alive during the drought तो जो plant होते हैं ठीक है और जो सुके जहतर में जो plant जीवित रहते हैं तो वो इसी hormone की वज़े से जीवित रह पाते हैं इसी के लिए इसको खो जा गया था यही पता लगाने के लिए जो सुकेस्तान होते हैं ठीक है ॥चीक है वहाँ पर जो पेड़ अूदे होते हैं प्लांट जो होते हैं वो कैसे जीवित रह जाते हैं तो यह इस hormone की वज़े से ही जीवित रह पाते हैं obs tip ऐश्यूं है। casoall अनक्स कुशेंज हैं हमारा ही आयोडीन खंटेनीं अनिंग हार्मोन है ऐड्रायौन बड़ А कौन सा और फार्मोन होता है तो वह वह होता है ठायरेकसीन इसको बूले जाता है ठायरेकसीन ता-तायरॉइट ग्लैंड जो थायरेड ग्रंती ही होती है is located in the front of the neck attached to the lower part of the voice box जिसको बोलते है नरिनिक्स and the upper part of the wind pipe जिसको बोला जाता है the thyroid gland produced thyroid hormones these are peptides containing 65% of iodine बत्तो बत्तों 65% iodine को contain करती है तो iodine यूप तो हार्मोन कोम सा हो जाता है थायरेक्सील चलिए चलते हैं अपने नेक्स कोश्टेन पर और नेक्स कोश्टेन है element animals that are well known to use phenomena और पशू जो phyromon का उप्योग करने के लिए जाने जाते हैं वह क्या है तो वह होते हैं ants, chitti ठीक है? उनको chitti बोला जाता है तो अगर इसमें और बात की जाए और किसी जीब जन्तु की बात की जाए तो bees होते हैं wasps होते हैं, ants हो गए mons हो गए and other insects rally largely upon phenomenon as a mean of communication ठीक है तो इसमें bees, rasp, ant और moth ये चार चीज़े आती है ठीक है option के according हम यहां पर ant से इसका साइन अंसर होगा next है by whom estrogen is produced estrogen का उत्पाद किसके दुआरा किया जाता है तो सही answer होगा इसका fallis lease ठीक है fallis lease यानि की फली estrogen का उत्पाद किसके दुआरा किया जाता है fallis lease फली के दुआरा next है in the human body which of the following is ductness gland मानद शरीर में निमलिकित में से कौन सी एक लचीला गरंती है तो वो होती है अंतै स्रावी गरंतिया एंडो एंडोसरीन ग्लैंट्स जिसको अंतै स्रावी गरंती बोला जाता है एंडोसरीन ग्लैंट्स जो होती है और internally screting ग्लैंट्स और ductless glands since they lack excretory ducts clear तो मानद शरी में कौन सी एक लचीली गरंती है तो लचीली गरंती का जो नाम दिया जाता है वो आंतै स्रावी गरंती को ही दिया जाता है clear guys तो यहाँ पर हमने 15 questions discuss किये beneficial questions discuss किये आपके आने वाले exam के लिए अगर आप SSE की preparation कर रहे है रिलेवी की preparation कर रहे है UPSC, UPPCS exam है या कोई और आदर ऐसा exam है जहाँ पर General Science के questions पूछे जाते हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा beneficial ये वीडियो होने वाली है क्योंकि इस तरह के questions exam में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं बार बार पूछे जाते हैं तो उसको अच्छे से prepare कर लीजे साथ इसकी free PDF डाउन्डोड कर लीजे डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलिग्रम जोइन करने का link दिया है तो link पे click करेंगे तो join का आपको option मिलेगा तो टेलिगरम गरूँ आप join कर जाएंगे और वहाँ पर अभी तक हमने जो भी PDF प्रोवाइड कराई है वो सभी PDF आपको real cost मिल जाएगी तो आज की वीडियो बस यही questions आपको अगराने थे वीडियो आपको पसंद आई हूँ तो वीडियो को जाज़ा सब्सक्राइब नही है तो चनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही बैल आइकन क्लिक कर लें तक आपको आने वाली सभी वीडियो के नोटिविडियो मिलें और सबसे पहले मिलें धन्यवाद